हेलो दोस्तों, Steno Help PP में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों समय है गुड मॉर्निंग एडिटोरियल लिखने का। दोस्तों आज 29 अप्रैल का एडिटोरियल डिक्टेशन रहेगा जो 100 शब्द प्रति मिनट की गति से रहेगा 10 मिनट के लिए। और जो मेरे भाई, जो मेरे मित्र 80 शब्द प्रति मिनट की गति से डिक्टेशन लिखना चाहते हैं तो वो हमारी शाम की वीडियो देख सकते हैं। मॉर्निंग में आपको 100 शब्द प्रति मिनट और इवनिंग नाइट में आपको 80 वर्ड पर मिनट के गति से डिक्टेशन दिए जाएंगे। डिक्टेशन को स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। डिक्टेशन स्टार्ट करते हैं ठीक तीन सेकंड के बाद। रेडी स्टार्ट। भारत सरकार ने कोरोना से बहुत मामूली रूप से संक्रमित मरीजों को उनके घर में रखकर ही उपचार के जो दिशा निर्देश जारी किए हैं वे न केवल प्रशंसनीय बल्कि अनुकरणीय भी हैं। जिन मरीजों में संक्रमण के बहुत मामूली संकेत हैं या जिनमें कोरोना के लक्षण उभरे नहीं हैं, उन्हें वाकई अस्पताल लाकर भीड़ बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। ऐसे मरीजों को उनके घर पर ही उपचार किया जा सकता है। ऐसे मरीजों के घर में एकांतवास की सहूलियत होना ज़रूरी है। साथ ही एक ऐसे समझदार तीमारदार की भी ज़रूरत पड़ेगी जो अस्पताल से लगातार जुड़ा रहेगा। विशेष रूप से जो लोग जागरूक या सतर्क हैं उन्हें इससे बड़ी सहूलियत हो जाएगी। आमतौर पर स्थिति के खराब होने या कोरोना के लक्षणों के उभरने के बाद ही मरीज अस्पतालों में भर्ती किए जा रहे हैं। सरकार की होम आइसोलेशन संबंधी दिशा निर्देशों का महत्व तभी है जब मरीज समय रहते सतर्क हो जाए। ऐसे सतर्क मरीज को अस्पताल की सुविधाओं या भीड़ या डर से दो चार नहीं होना पड़ेगा। घर में एकांतवास में उपचार लाभ करते हुए समय पर बेहतर भोजन, दवा, पानी की सुविधा भी मिल सकेगी।
सरकार का यह कदम अस्पतालों को मरीजों के गैर ज़रूरी बोझ से बचाने के लिए भी ज़रूरी था। हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि ठीक हो चुके सात हज़ार मरीजों को छोड़ दें तो अभी भी अब भारत में संक्रमितों की संख्या बाईस हज़ार पहुँच रही है। इन सबकी तीमारदारी की ज़िम्मेदारी अस्पतालों पर है। इन बाईस हज़ार मरीजों में से अगर दस प्रतिशत मरीज़ भी ऐसे हैं जिनका उपचार घर के एकांतवास में हो सकता है तो यह एक बड़ी बात होगी। वैसे भी अस्पतालों में जिस तरह से इलाज हो रहा है, वह भी किसी एकांतवास से कम नहीं है। पर जब घर में ही इलाज चलेगा तो मरीज़ के साथ उनके परिजन का भी मनोबल बना रहेगा। इसमें कोई शक नहीं कि इस बीमारी का खतरा कायम है, लेकिन इसका भय लगातार कम हो रहा है। हम इस बीमारी से लड़ने के तरीकों का विकास भी करते चल रहे हैं। तो यह जितना स्वाभाविक है, उतना ही ज़रूरी भी है। हमें मरीजों की बढ़ती संख्या के साथ केवल अस्पतालों और उपलब्ध बिस्तरों के बारे में ही नहीं सोचना है। हमें उन डॉक्टरों और नर्सिंग स्टाफ के बारे में भी सोचना है जो दिन रात सेवा में जुटकर खुद को जोखिम में डाले हुए हैं। सरकार की होम आइसोलेशन की नीति से चिकित्सा समाज को भी राहत का एहसास होगा। विशेष रूप से सक्षम समाज के मरीज़ अस्पतालों पर बोझ नहीं बनेंगे। लेकिन होम आइसोलेशन की सुविधा की निगरानी भी बेहतर ढंग से करनी पड़ेगी और इससे स्वयं मरीजों द्वारा यथोचित सहयोग इलाज की बुनियाद होगा। इसके अलावा सरकार को व्यापक रूप से भी सोचना चाहिए। घर बैठे इलाज की सुविधा की ज़रूरत देश के अभी लाखों उन मरीजों को भी है जो अन्य गंभीर बीमारियों से ग्रस्त हैं। ऐसे लाखों मरीजों को अस्पतालों में कोरोना की वजह से घर लौटा दिया है। अब समय आ गया है कि लगभग 35 दिन के लॉकडाउन के उपरांत ऐसे मरीजों को भी घर बैठे हर संभव चिकित्सा सेवा मुहैया कराई जाए। यकीन मानिए, कोरोना से लड़ाई में ऐसे अनेक अच्छे तरीके हमें हासिल होंगे जो भविष्य के तमाम बीमारियों से लड़ने में काम आएंगे। जब सर्वे सरकार के मनमाफिक नहीं तो अधिकारी कहते हैं लाभार्थी ने और लाभ के लिए झूठ बोला। लेकिन सीएजी की ताज़ा रिपोर्ट बताती है कि स्वयं सरकारें झूठ बोलती हैं। एनएसएस की ताज़ा रिपोर्ट के अनुसार अभी भी एक चौथाई ग्रामीण भारतीय शौचालयों से वंचित हैं। उधर सरकार के स्वच्छता विभाग का मानना है कि जिन ग्रामीणों से यह सवाल किया जाता है कि वे अक्सर सरकारी मदद के लिए झूठ बोलते हैं। एनएसएस ने भी इस बात को माना है। अगर यह सच है तो देश में शायद ही किसी सरकारी योजना की ज़मीनी हालात का पता चल पाएगा, क्योंकि लालच के लोग गरीबी और अभाव को बढ़ा चढ़कर बताएंगे और अगर नहीं भी बताया तो सरकार उसे खारिज कर देगी। अगर उपभोग आधारित सर्वे हो तो सरकार का यह आरोप समझा जा सकता है कि गरीब दूध, दाल या अनाज के रोजाना उपभोग का आंकड़ा गलत देकर अपने को गरीब बता सकता है, लेकिन सरकारी मदद से बने शौचालय तो सर्वे करने वाला अपनी आंख से देख सकता है, फिर वह विरोधाभास क्यों? वैसे यह आम शिकायत है कि मात्र बारह हजार रुपये में शौचालय नहीं बन सकता, लिहाजा लाभार्थी पैसे पाने के लिए ढांचा खड़ा कर देते हैं जो कुछ दिनों में गिर जाता है या शौच के लायक नहीं रहता। सरकारी आंकड़े में वह शौचालय बना रहता है। उधर सीएजी रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश में बाल मृत्यु के सरकारी आंकड़े पिछले पाँच साल से कम करके बताए जा रहे हैं। इस संवैधानिक संस्था ने पाया कि सबसे बड़ी आज़ादी वाले इस राज्य में सरकारी अस्पताल में मृत पैदा हुए बच्चों की संख्या लगभग 40 प्रतिशत कम बताई जा रही है।
मुद्दा यह नहीं है कि किसने शासन काल में इन कृत्यों को अंजाम दिया। सीएजी ने यह भी बताया है कि छियासी प्रतिशत मरीजों को पाँच मिनट से भी कम समय में जांच करके भेज दिया जाता है। इसका नतीजा यह होता है कि जब केस बिगड़ जाता है तो मरीज के परिवार वाले उसे मजबूर होकर महंगे निजी अस्पतालों में ले जाते हैं। उत्तर प्रदेश और बिहार की सरकारें स्वास्थ्य के मद में सबसे कम खर्च कर रही हैं। उस पर से अगर ये तथ्य भी छिपाने लगी हैं तो इन राज्यों के 32 करोड़ लोगों और हर साल करीब 50 लाख नवजातों का भविष्य कितना अंधकारमय होता होगा, यह समझना मुश्किल नहीं है। दिल्ली में कोरोना वायरस संक्रमण के 206 नए मामले सामने आए हैं। संक्रमण मंगलवार को बढ़कर 3,314 हो गई। दिल्ली सरकार के अधिकारियों ने यह जानकारी दी। उन्होंने बताया कि मंगलवार को लगातार तीसरे दिन इस वायरस से किसी की मौत होने का कोई नया मामला सामने नहीं आया। स्टॉप। दोस्तों, ये था आपका हज़ार वर्ड से कुछ ज़्यादा का डिक्टेशन। तो आप लोग इसका ट्रांसक्रिप्ट जरूर कीजिएगा। इसमें अलग-अलग एडिटोरियल को मिलाया गया है ताकि हज़ार वर्ड पूरे हो जाए। और ये मात्र एडिटोरियल है, इसका किसी से भी कोई संबंध नहीं है। जैसा कि पहले भी मैंने बताया है, इसे कोई राजनीतिक रूप से ना लेते हुए ये सारे डिक्टेशन जो हैं ये सारे एडिटोरियल मात्र हैं। और इनकी पीडीएफ आपको हमारे ब्लॉग की लिस्ट में मिल जाएगी। ब्लॉग की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल रही है, या फिर आप गूगल में सर्च कर सकते हैं Steno Help PP, वहाँ से आप हमसे जुड़ सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये डिक्टेशन अच्छे आए होंगे। हमारी और जो सीरीज है आप उन्हें भी Playlist में जाके देख सकते हैं। GS, GK, English, reasoning सबकी Playlist है, आप वहाँ से हमें जुड़ सकते हैं। अलग-अलग गतियों में भी डिक्टेशन है, वहाँ से भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। मिलते हैं शाम को। Thank you so much, bye bye, take care.